कि अगर किसान तो यह नहीं लगेगा कि देश की सरकार हमारी रक्षा कर दी तो देश आगे नहीं बड़ सकते हैं कि अगर हमारी सरकार आएगी तो एकदम ये जो आपका काम एम करके आपको देदेगे आप अगर कर दो ढाने वाद भाध कार में भाधा कि हमारे नहीं हम लोग के बीच में पधारे हैं आज इस देश में मोधी के परकार में सारे किसोन जो सबका भरन पोचन करते हैं वो आज भिखारी के सब बन गया है हम अपने महान नेता इस देश के राउल भाई से निवेदन करेंगे करेंगे काणूनी दरणाल गड़ाई हमारे क्रफ से लड़िये पानी बरता है तैया क्टोना रहा जाता है वार में बुम जाता है पानी कैसे रहेंगी आपको समसिया से बोल रहे हैं देख करके चल करके दिखिएगा कि कैसा है दिन बा दिन नीचे से नीचे गिरते हुए चला जा रहा है और वो आपके सामने खुद देखाई दे रहा है कितना कमजोर सब दस बीगा बाड़ बीगा पंदर बीगा खेती करने वाले लोग हैं लेकिन सब का हालात को आप देख रहे हैं अपने सामने देखिए कितने कमजोर और नहीफ हैं मजबूर हो करके ये किसाम का आल अवलाद पंजाब दिल्ली हेमाचल परदेश या दीगर दोसरे जिगा जा रहे हैं जो बड़ी दुख की बात है और हम लोगो एमेसपी तो सिर्फ सुनाई देता है इसका कहीं दू तक कहीं कोई अता पता नहीं चल रहा है नमस्कार उत्तर प्रदेश में भट्टा पर सॉल एक जगह हैं वहां जाकर मैंने जमीन का मामला किसानों की मामला जाके छे reviewing उसके बाद हिंदिया की पूरी मीडिया मेरे पीछे पढ़ गए बिलकुल उनका बताब बदल गया क्यों क्यों यह कि जो किसानों की जमीन की बात थी उसको मैंने जाके उठा दिया भट्ता परसॉल के बाद UPA ने, कॉंग्रेस पार्टी ने जमीन अधिकरन बिल पार्लमेंट में पास किया चार गुना कॉंपेंसेशन किसानों को अपनी जमीन के लिए चार गुना, मार्केट रेट से चार गुना मोदी जी का पहला काम पार्लमेंट में आकर इस बिल को रद करने का था तो मेरा कहना है कि जो भी राजनेता किसानों की जमीन की रक्षा करने की बात करेगा उस पर 24 गंटा मीडिया का आकरमन शुरू हो जाए अब यहाँ पर यह आपका SSB का है कानून के मताबिक अगर यह जमीन इस्तिमाल नहीं की गई तो पांच साल के अंदर आपको वापिस मिल जानी चाहिए यह कानून है मगर यहाँ पे हिंदुस्तान की सरकार जमीन अधिकरन बिल के कानून को तोड़ दी और मैं आपको आश्वासन दे सकता हूँ कि अगर हमारी सरकार आएगी तो एकदम यह जो आपका काम है हम करके आपको दी दे तिसानों को चारों और से घेरा जा रहा है आपकी जमीन चीनी जा रही है आपसे जमीन ली जाती है अधानी जी जैसे बड़े-बड़े उद्योग पतियों को फ्री में तोफ़े जैसे गिफ्ट में दी जाती है। दूसरी तरफ से खाद, बीज, इन चीजों में आपसे आप पर दबाव डाला जाता है, आपसे पैसा चीना जाता है। और अजीब सी बात है, मगर अरब पतियों के 14 लाख करोन रुपए कर्जा माफ हो सकता है। लाने की बात हो, अगर किसान को ये नहीं लगेगा कि देश की सरकार हमारी रक्षा कर रही है, तो देश आगे नहीं बढ़ सकता है। और आज सच्चाई है कि जो किसान के दिल में जो डर है उसको सरकार मिटा नहीं पा दी। और किसान ने सरकार पे पूरा पूरा भरोसा खो दिया। मगर मैं आपको यहां यह कहने आया हूँ कि हमारी कोशिश रहेगे कि जो आप भरोसा होएं खोंडें एक बार फिर, आप हमारी सरकार पर भरोसा करें। और मैं आपको गैरण्टी देता हूँ, जैसे हमारी सरकार आएगी हम कानून को यहां लगुगूगूगे। कॉंग्रेस पार्टी अधिगरहन का कानून लेकर के आई MSB का कानून लेकर के आई और बार पीडितों को मुआज़ा देने का कानून लेकर के आई है लेकिन जो नई सरकार है ये किसान विरोधी सरकार है इसलिए यह जो भारत जोरो न्याय आत्रा है इसमें हम पाँच न्याई की बात कर रहे हैं उसमें से एक सबसे जरूरी न्याई है किसानों का न्याई और राहुल जी ने गोला है यार रखियेगा राहुल गांधी जो बोलते हैं दुनिया इधर से उधर हो जाए वो कर के रहे हैं झाल झाल